नमस्कार, स्वागत है आपका Only NEWS NATION में। आइए शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। 2003 में प्रणब मुखर्जी के नेतृत्व में कांग्रेस ने की थी CAA और एनआरसी लाने की मांग। ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट खोल देगी आपकी आंखें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र सरकार ने Pakistan, बांग्लादेश और अफगानिस्तान में धार्मिक रूप से प्रताड़ित धार्मिक अल्पसंख्यकों को भारतीय नागरिकता देने के लिए नागरिकता संशोधन कानून बनाया है। लेकिन आज कांग्रेस पार्टी इस कानून का विरोध कर देश भर में मुसलमानों को भड़काकर हिंसा फैलाने में लगी है। परफॉर्म इंडिया की एक एक्सक्लूसिव रिपोर्ट में हम आपको कांग्रेस के दोहरे चरित्र का पर्दाफाश करेंगे। हम आपको बताएंगे कि अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में इसी कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने सरकार पर इन देशों के धार्मिक अल्पसंख्यकों को भारतीय नागरिकता देने का दबाव बनाया था। तब प्रणब मुखर्जी के नेतृत्व में कांग्रेस ने देश में CAA और एनआरसी लागू करने की मांग की थी। वाजपेयी सरकार ने प्रणब मुखर्जी के नेतृत्व में बनाई थी संसदीय समिति। आपको बता दें कि 2003 में जब देश में प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार थी, तब इस मुद्दे पर राय देने के लिए उन्होंने इसे आंतरिक मामलों की स्टैंडिंग कमेटी के समक्ष भेजा था। हमारे पास उस कमेटी के सांसदों का नाम है, जिसमें अधिकतर कांग्रेस पार्टी के सांसद हैं। इस कमेटी के चेयरमैन कांग्रेस सांसद प्रणब मुखर्जी थे, जबकि सदस्यों में कांग्रेस के राज्यसभा सदस्य कपिल सिब्बल, हंसराज भारद्वाज, मोतीलाल वोरा और अंबिका सोनी जैसे सांसद शामिल थे। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि प्रणब मुखर्जी के नेतृत्व वाली इसी कमेटी ने वाजपेयी सरकार पर Pakistan और बांग्लादेश के धार्मिक अल्पसंख्यकों को भारतीय नागरिकता देने का दबाव बनाया था। प्रणब की अगुवाई वाली समिति ने बनाया था सरकार पर दबाव। कांग्रेस सांसद प्रणब मुखर्जी के नेतृत्व में इस संसदीय समिति ने अपनी सिफारिशों में स्पष्ट तौर पर कहा था कि Pakistan और बांग्लादेश में धार्मिक अल्पसंख्यकों को यानी हिंदू, जैन, पारसी, बौद्ध, ईसाई और सिखों को भारतीय नागरिकता दी जाए। इतना ही नहीं, कांग्रेस नेताओं की अगुवाई वाली इस समिति ने वाजपेयी सरकार से Pakistan और बांग्लादेश से आए इन शरणार्थियों को तत्काल नेशनल आइडेंटिटी कार्ड भी देने को कहा था, यानी देश में एनआरसी लागू करने की मांग की थी। इस सिफारिशों में यह भी स्पष्ट तौर पर कहा गया था कि Pakistan और बांग्लादेश के किसी भी धार्मिक बहुसंख्यक यानी मुसलमान को भारतीय नागरिकता नहीं दी जाए। संसदीय समिति की इस रिपोर्ट को 12 दिसंबर 2003 को संसद के दोनों सदनों के पटल पर रखा गया था। कांग्रेस का दोगला चरित्र आया सामने। इस खुलासे के बाद कांग्रेस का दोगला चरित्र साफ हो गया है। 2003 में जब ये कांग्रेस विपक्ष में थी, तब इसने वाजपेयी सरकार पर Pakistan और बांग्लादेश के धार्मिक अल्पसंख्यकों को भारतीय नागरिकता देने के लिए दबाव बनाया था और आज जब मोदी सरकार ने यह कर दिया है तो यही कांग्रेस पार्टी इसका विरोध कर रही है। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक ऐसे ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए Only NEWS NATION।